आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी राजमा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसमें आपको राजमा को पहले से नहीं उबालना है। बहुत ही झटपट से ये राजमा बनकर के तैयार हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो चलिए बनाते हैं rajma. Welcome to amazing kitchen recipes. अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। तो यहाँ पे राजमा बनाने के लिए मैंने 400 ग्राम राजमा को भिगो करके रखा था चार घंटे के लिए। इसका पानी अब मैं हटा दूँगी, ये देखिए। अब यहाँ पे प्रेशर कुकर में मैं डाल रही हूँ चार से पाँच बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म हो गया है तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा। इसी के साथ में अब मैं डाल रही हूँ एक तेज पत्ता, साथ में एक दालचीनी का टुकड़ा। अब मसालों को थोड़ा सा सौते कर लेंगे इस तरीके से। और अब इसमें मैं डालूँगी एक बड़ी प्याज बिल्कुल बारीक काट करके। तो मैंने एक बड़ी अनियन ली थी, मतलब बिग अनियन ली थी, जिसे मैंने बिल्कुल फाइनली चॉप्ड करके लिया है। तो ये मैंने अनियन डाल दी और अब इसे थोड़ा सा सौते कर लेंगे कम से कम दो से तीन मिनट तक। फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी हुई है, लगातार चलाएंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हींग। थोड़ा सा मिक्स करेंगे, थोड़ा सा सौते कर लेंगे। इसी के साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच अजवाइन। आप अजवाइन पहले ही डाल लें, मैं भूल गई थी इसलिए मैं इस टाइम पे डाल रही हूँ। जब आप जीरा डालें तभी आप अजवाइन ऐड कर लें। तो अच्छे से इसे भूनेंगे दो से तीन मिनट तक। और अब इसमें मैं डाल दूँगी बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन। तो मैंने सात से आठ कलियाँ लहसुन की ली थी और एक बड़ा टुकड़ा अदरक का लिया था, बिल्कुल बारीक काट करके मैंने लिया है। तो अब तब तक सौते करेंगे जब तक इस तरीके से ब्राउन कलर ना आ जाए। फ्लेम मैंने बिल्कुल लो कर दी है। इसमें डालेंगे सूखे मसाले, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, साथ में डेढ़ बड़े चम्मच धनिया पाउडर। इसी के साथ में आधा छोटी चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर। और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम लो है, जब भी आप ड्राई मसाले ऐड करें फ्लेम हमेशा लो रखें। तो बस दो से तीन सेकंड तक सौते करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो मैंने करीब करीब इसमें एक चौथाई कप के करीब पानी डाला है ताकि सूखे मसाले जले ना और अच्छे से भुन जाएं। अब थोड़ा सा भून लेंगे जब तक कि ऑयल ना सेपरेट हो जाए मसालों में से। तो ये देखिए, जब इस तरीके से मसालों में से ऑयल सेपरेट हो जाएगा तब इसमें अब मैं डाल रही हूँ अमचूर पाउडर आधा बड़ी चम्मच। अभी अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें अब डालेंगे टमाटर। तो टमाटर को भी मैंने बिल्कुल फाइनली चॉप्ड करके लिया है। तो यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिए हैं।
अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे अब स्वाद अनुसार नमक। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम मैंने मीडियम हाई ही रखी हुई है अभी। और इसे अब ढक्कन लगा करके दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। इससे क्या होगा, टमाटर जल्दी से कुक हो जाएंगे। तो अब मैं ढक्कन लगा दूंगी। तो आपको इसी तरीके से ऊपर ढक्कन रखना है प्रेशर कुकर का। और दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए टमाटर थोड़े से भुन गए हैं। अब इन्हें थोड़ा सा और भून लेंगे जब तक जब तक कि टमाटर इस तरीके से सिंक ना हो जाए और तेल ना छोड़ दे। तो जब टमाटर अच्छे से भुन जाएंगे, इस तरीके से तेल छोड़ देंगे, तब इसमें भीगे हुए राजमा डाल देंगे। पानी मैंने हटा दिया था। और अच्छे से अब मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे आपको इस रेसिपी में राजमा को पहले से नहीं बॉईल करना है, इसी तरीके से आपको डालना है भीगे हुए राजमा को मसाले में। और इसमें अब डाल देंगे पानी। तो करीब करीब मैं इसमें डालूँगी 700 से 800 एम एल तक पानी। आप पानी बाद में भी डाल सकते हैं, बट आप इतना पानी तो डालिएगा कि राजमा बहुत अच्छे से पक जाए। तो अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसका ढक्कन लगा करके इसे एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम में पकाएंगे और उसके बाद फ्लेम बिल्कुल लो करके इसे 25 मिनट तक मैं पका लूँगी। इससे राजमा बिल्कुल परफेक्ट पक करके तैयार हो जाएंगे। तो 25 मिनट बाद मैंने फ्लेम ऑफ कर दी थी और यहाँ पे अब चलिए खोल करके देखते हैं कि राजमा बने हैं कि नहीं। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी दिख रहे हैं राजमा। और ये देखिए राजमा बहुत अच्छे से पक गए हैं। तो अब मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ में भुनी हुई कसूरी मेथी एक बड़ा चम्मच जितना। तो हमेशा आप गरम मसाला और कसूरी मेथी लास्ट में डालें जब राजमा बन जाए। दो मिनट तक इसे और पकाएंगे। फ्लेम मैंने ऑन कर ली थी और दो मिनट तक इसे और पकाएंगे। अब इसमें हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। राजमा बनकर के तैयार है। फ्लेम मैं ऑफ कर रही हूँ और इसे आप गर्मा गर्म सर्व करिए चावल के साथ में या चपाती के साथ में। ये बहुत ही टेस्टी और इंस्टेंट बनकर के तैयार होते हैं। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर लें लाइक और शेयर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। Thank you.